हेलो गाइस, सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Mohit expert में। तो भाई आज आईपीएल का मैच नंबर 25 जो कि मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के बीच में खेला जाएगा। मुंबई के होम ग्राउंड यानी कि वानखेड़े स्टेडियम में मैच भाई शाम के साढ़े सात बजे शुरू हो जाएगा। इस वीडियो के अंदर इस मैच के बारे में हम फुल एनालिसिस करने वाले, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली। तो अगर आप सबको इस मैच से काफ़ी सारी विनिंग करनी है और अपना लॉस कवर करना है तो भाई बहुत बढ़िया मैच रहने वाले, तो प्लीज़ भाई वीडियो को पूरा देखना। वीडियो शुरू करने से पहले भाई अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो और चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए अभी सबसे पहले हम पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। देखो यहाँ की जो पिच है बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पिच है, काफ़ी ज़्यादा छोटा ग्राउंड है, इसलिए यहाँ पर बाउंड्रीज काफ़ी ज़्यादा पास में रहती है, तो आराम से बैट्समैन यहाँ रन स्कोर कर लेता है। बाकी यहाँ देखोगे तो भाई पिछले कुछ यहाँ पर दस मैचेस देखोगे तो भाई वहाँ एवरेज स्कोर एक सौ पंचानवे प्लस का है, मतलब भाई यहाँ अच्छा खासा स्कोर बन रहा है पिछले कुछ मैचेस में। वही सेकंड बैटिंग को भाई ज़्यादा एडवांटेज है क्योंकि भाई रात का मैच है तो थोड़ा ड्यू वगैरह आ सकता है। और पिछले कुछ मैचेस भी देखोगे तो भाई सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ज़्यादा मैचेस जीत रही है। इस ग्राउंड पर आईपीएल के टोटल 113 मैच खेले गए, जिसमें एवरेज स्कोर रहा एक सौ सत्तर प्लस का। पहले बैटिंग करने वाली टीम इक्यावन मैच जीती, वही सेकंड बैटिंग करने वाली टीम बासठ मैच जीती। स्कोरिंग पैटर्न देखे तो भाई बिलो स्कोर 150 यहाँ पर सत्ताईस बार बन चुका है। स्कोर बिटवीन 150 टू 169 छब्बीस बार बन चुका है। स्कोर बिटवीन 170 टू 189 चौंतीस बार बन चुका है। वही अब स्कोर 190 यानी कि 190 के ऊपर का स्कोर इस ग्राउंड पर छब्बीस बार बन चुका है। चलिए यार अभी हम दोनों टीम का हेड टू रिकॉर्ड देख लेते हैं। तो दोनों टीम ने आपस में टोटल बत्तीस मैच खेले, जिसमें से चौदह मैच जीता रॉयल चैलेंजर बैंगलोर ने, वही अठारह मैच जीता मुंबई इंडियंस ने। बाकी रिसेंट फॉर्म देख ले तो भाई दोनों टीम का इतना कुछ खास नहीं है। पिछले पाँच में से मुंबई इंडियंस भी सिर्फ एक ही मैच जीती और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर भी सिर्फ एक ही मैच जीते। बाकी पिछले मैच मुंबई जीत कर आ रही है। बाकी जो पिछला मैच होता है दोनों टीम के बीच में मुंबई इंडियंस छह विकेट से जीत गई थी। और टॉप परफॉर्मेंस प्लेयर देख ले तो भाई इस मैच में आरसीबी की तरफ से फैफ डु प्लेसी ने पैंसठ रन मारा था, ग्लेन मैक्सवेल ने अड़सठ रन मारा था, दिनेश कार्तिक ने तीस रन मारा था और विजय कुमार ने दो विकेट निकाला था। वही मुंबई की तरफ से भाई ईशान किशन ने बयालीस रन मारा था, सूर्य कुमार यादव ने इस मैच में भाई तिरासी रन मारा था, नेहाल वधेरा ने बावन रन मारा था और कुमार कार्तिकेय ने एक विकेट निकाला था। और जो ड्रीम टीम थी उसमें कैप्टन सूर्य कुमार यादव थे, वाइस कैप्टन ग्लेन मैक्सवेल थे। उसके पहले वाला जो मैच होता था भाई वहाँ पर भी आरसीबी आठ विकेट से जीत गई थी। और टॉप परफॉर्मेंस प्लेयर देख ले तो भाई आरसीबी की तरफ से फैफ डु प्लेसी ने तिहत्तर रन मारा था, विराट कोहली ने बयासी रन, सिराज ने एक विकेट निकाला था, टोपली ने भी एक विकेट निकाला था, आकाशदीप ने भी एक विकेट निकाला था और करण शर्मा ने दो विकेट निकाला था। वही मुंबई की तरफ से भाई तिलक वर्मा ने बहुत बढ़िया परफॉर्म किया था, चौरासी रन मारा था, सूर्य कुमार यादव ने पंद्रह रन और निहाल वधेरा ने इक्कीस रन मारा था। और जो ड्रीम टीम थी उसमें कैप्टन तिलक वर्मा थे, वाइस कैप्टन विराट कोहली थे। चलिए अभी हम दोनों टीम की प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो सबसे पहले पर हम बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस के प्लेइंग इलेवन की। तो यहाँ ओपन करेंगे भाई रोहित शर्मा और ईशान किशन। तो रोहित शर्मा का पिछला मैच भाई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया गया था, उनचास रन मारा था, उसके पहले जीरो पर आउट हो गए थे, उसके पहले छब्बीस रन, उसके पहले तिरालीस रन। वही ईशान किशन भाई बढ़िया फॉर्म में पिछले मैच बयालीस रन, उसके पहले सोलह रन, चौंतीस रन। तो दोनों ओपनर भाई अभी अच्छे खासे फॉर्म में देखो और पिछले मैच काफ़ी बढ़िया भी गया था। वही सूर्य कुमार यादव भाई इस साल का एक ही मैच खेला जहाँ पर जीरो पर आउट हो गए। और आईपीएल के पहले भाई काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे, वहाँ पर देखोगे तो भाई सौ रन, छप्पन रन, उनतालीस रन, अस्सी रन, इकसठ रन, ऐसे बढ़िया इन्होंने खेला हुआ है। बाकी हार्दिक पांड्या भाई पिछले मैच में बॉलिंग तो नहीं कराई पर बैटिंग अच्छी खासी कर रहे। देखो पिछले मैच यहाँ पर उनतालीस रन, उसके पहले चौंतीस रन, उसके पहले चौबीस रन प्लस एक विकेट, उसके पहले ग्यारह रन।
वही तिलक वर्मा का पिछले मैच छोड़ दे, उसके पहले वाले सभी मैचेस इनके काफ़ी अच्छे गए थे। देखो पिछले मैच में तो सिर्फ छः रन मारा, उसके पहले बत्तीस रन, चौंसठ रन, पच्चीस, छब्बीस और अच्छा खासा ये स्कोर करे तो रेगुलर काफ़ी अच्छी बैटिंग भी कर रहे हैं। टिम डेविड भाई बैटिंग काफ़ी ज़्यादा लेट आती है, फिर भी भाई ये कुछ पिछले मैचेस देखोगे इनके तो अच्छा खासा स्कोर कर रहे हैं। पिछले मैच में भी पैंतालीस रन मारा था, उसके पहले सत्रह रन, बयालीस रन, ग्यारह रन और काफ़ी अच्छी अभी तक बैटिंग कर रहे हैं। रोमरियो शेफर्ड भाई बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म में पिछले मैच में उनतालीस रन भी मारा, साथ में एक विकेट भी निकाला। और उसके पहले भी कुछ मैचेस देखोगे तो भाई उसके पहले पंद्रह रन, उसके पहले ग्यारह रन प्लस एक विकेट, उसके पहले दस रन प्लस एक विकेट, उसके पहले तीन रन। तो यहाँ देखोगे तो भाई बैटिंग काफ़ी ज़्यादा लेट आती है इनकी, फिर भी ये थोड़ा बहुत स्कोर कर रहे हैं ताकि यार बॉलिंग से काफ़ी अच्छा फॉर्म में रेगुलर विकेट निकाल रहे हैं। बाकी मोहम्मद नबी भाई पिछले मैच बैटिंग तो नहीं आई थी, बॉलिंग कराई थी जहाँ पर उनको विकेट नहीं मिला था। वही पीयूष चावला की बात करें तो भाई इनका भी फॉर्म इतना कुछ खास नहीं, पिछले चार मैच में से ये दो मैच में विकेट ले गए और दो ही मैच में ये विकेट निकाल पाए। बाकी भाई गेलेट कोइर्जे का पिछले मैच बहुत ज़्यादा बढ़िया गया था भाई, चार विकेट निकाला था और काफ़ी अच्छी वहाँ पर उन्होंने बॉलिंग कराई थी। और उसके पहले भी कुछ मैचेस देखोगे तो भाई रेगुलर विकेट निकाल रहे, पिछले चार मैच में इन्होंने टोटल सात विकेट निकाला है और एक ही मैच में विकेट लेस गए। वही जसप्रीत बुमराह की बात करें तो भाई पिछले चार मैच में से दो मैच में ये भी विकेट लेस गए। बाकी पिछला मैच बढ़िया गया था, दो विकेट निकाला था और पिछले चार मैच में इन्होंने टोटल पाँच विकेट भी निकाला है। रोहित शर्मा ने भाई इस ग्राउंड पर काफ़ी ज़्यादा मैचेस खेल रखे, चौहत्तर इनिंग खेला जहाँ पर दो हज़ार उनहत्तर रन मारा है और यहाँ पर आरसीबी के सामने इकतीस इनिंग खेला, सात सौ तिरानवे रन मारा है। बाकी ईशान किशन का जो रिकॉर्ड है भाई आरसीबी के सामने इतना कुछ खास नहीं रहता, बारह इनिंग में सिर्फ तीन सौ पंद्रह रन मारा है, छब्बीस के एवरेज है और इस ग्राउंड पे भी सिर्फ बाईस के एवरेज है, तो ज़्यादा कुछ इन्होंने परफॉर्म किया नहीं अभी तक। वही सूर्य कुमार यादव भाई बढ़िया परफॉर्म करते हैं इस ग्राउंड पर, छत्तीस के एवरेज है और देखा जाए तो भाई बैंगलोर के सामने भी पैंतीस का एवरेज है, तो दोनों जगह भाई तीस प्लस एवरेज रहती है और बढ़िया परफॉर्म करते हैं। बाकी हार्दिक पांड्या देखे तो भाई यहाँ पर बॉलिंग अच्छी कराई है, इस ग्राउंड पर पैंतीस इनिंग में चौबीस विकेट निकाला है, साथ में छः सौ साठ रन भी मारा है। बाकी आरसीबी के सामने पंद्रह इनिंग खेला, दो सौ अट्ठानवे रन मारा है और पाँच विकेट निकाला है। तिलक वर्मा भी आरसीबी के सामने बढ़िया खेलते हैं भाई, चौरासी के एवरेज है, इस ग्राउंड पर अट्ठाईस के एवरेज है। बाकी टिम डेविड भाई ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, आरसीबी के सामने दो इनिंग खेला, सिर्फ चार ही रन बना पाए, पर इस ग्राउंड पे भाई ग्यारह इनिंग खेला, दो सौ अट्ठासी रन मारा और पैंतालीस के एवरेज है, तो ग्राउंड पे भाई बहुत बढ़िया परफॉर्म करते हैं टिम डेविड। शेफर्ड ने भाई इस ग्राउंड पर दो इनिंग खेला, पैंसठ रन मारा, एक विकेट निकाला है और रॉयल चैलेंजर बैंगलोर के सामने फर्स्ट टाइम खेलेंगे। बाकी मोहम्मद नबी ने भाई एक इनिंग खेला, आरसीबी के सामने चार रन मारा है, इस ग्राउंड पर दो इनिंग में पैंतालीस रन और दो विकेट। पीयूष चावला भाई आरसीबी के सामने दो इनिंग खेला जहाँ पर विकेट नहीं निकाला, इस ग्राउंड पर सोलह इनिंग में बारह विकेट निकाला है। कोइट्जे ने भाई इस ग्राउंड पर दो इनिंग में चार विकेट निकाला है। बाकी आरसीबी के सामने फर्स्ट टाइम खेलेंगे और पिछला मैच कोइट्जे का बढ़िया गया था भाई। चलिए अभी हम रॉयल चैलेंजर बैंगलोर की भी प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो ओपन करेंगे भाई फैफ डुप्लेसी और विराट कोहली। तो डुप्लेसी का भाई पिछले मैच बढ़िया गया था, चौवालीस रन मारा था। उसके पहले कुछ मैचेस देखो तो भाई ज़्यादा अच्छे फॉर्म में नहीं थे, पर पिछला मैच ठीक ठाक सा गया था। बाकी विराट कोहली भाई बढ़िया फॉर्म में पिछले मैच में सेंचुरी लगाकर आ रहे, एक सौ तेरह रन मारा था। उसके पहले भी सभी मैचेस इनके काफ़ी अच्छे गए, बाईस रन, तिरासी रन, सतहत्तर रन, इक्कीस रन और रेगुलर स्कोर कर और काफ़ी अच्छी बैटिंग भी की। रजत पाटीदार की बात करें तो भाई पिछले मैच में नहीं खेले थे, पर उसके पहले उनतीस रन, तीन रन, अठारह रन, तो अभी तक भाई इन्होंने ज़्यादा स्कोर किया नहीं है। भाई ग्लेन मैक्सवेल भाई इनकी तरफ से भी बैटिंग से भी कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस देखने के लिए नहीं मिला। पिछले मैच में एक रन मारा, उसके पहले जीरो पर आउट हो गए, पर दो विकेट निकाला था, उसके पहले अट्ठाईस रन मारा था, उसके पहले तीन रन मारा था, फिर दो विकेट निकाला था। तो बॉलिंग भाई ठीक ठाक कराइए, बाकी यार बैटिंग से अभी तक कोई बड़ी इनिंग नहीं आई है।
कैमरॉन ग्रीन की बात करें तो भाई इन्होंने भी ज़्यादा कुछ किया नहीं, ना बैटिंग से ना बॉलिंग से। पिछले मैच में भाई पाँच रन मारा, उसके पहले नौ रन, उसके पहले तैंतीस रन, उसके पहले तीन रन। तो यहाँ देखोगे तो भाई फॉर्म इतना कुछ खास है नहीं अभी तक। सौरव चौहान भाई पिछले मैच डेब्यू किए थे अपना, जिसमें सिर्फ़ नौ रन बना पाए थे, पर आईपीएल के पहले कुछ मैचेस देखोगे तो भाई काफ़ी अच्छे गए थे। वहाँ पर देखोगे तो भाई तैंतीस रन, पचास रन, अड़तालीस रन तो अच्छा खासा ये स्कोर कर रहे थे। दिनेश कार्तिक भाई पिछले मैच इनकी भी बैटिंग नहीं आई थी, और उसके पहले भी कुछ मैचेस देखोगे तो भाई अच्छे खासे फॉर्म में बैटिंग काफ़ी ज़्यादा लेट आती इनकी, फिर भी अच्छा खासा स्कोर कर रहे हैं। माइंड अगर भाई विकेट तो नहीं मिल रहा, पर बॉलिंग ठीक ठाक कराई और इनको पूरे ओवर भी नहीं दे रहे। पिछले कुछ मैचेस देखे तो भाई यहाँ से एक से दो ओवर ही करा रहे हैं, बाकी इनको कहीं भी अभी विकेट भी नहीं मिल रहा है। रीस टोपली भाई बढ़िया फॉर्म में रेगुलर विकेट निकाल रहे हैं, हर मैच में विकेट निकाल और काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी करा रहे हैं। मोहम्मद सिराज भी ठीक ठाक परफॉर्म किया अभी तक, बाकी देखो पिछले मैच एक विकेट, उसके पहले बारह रन प्लस एक विकेट, उसके पहले विकेट लेस, उसके पहले दो विकेट। तो पिछले कुछ मैचेस देखोगे तो भाई ज़्यादातर मैचेस में विकेट लेस ही गए और ज़्यादातर यहाँ मैचेस देखोगे तो भाई इतने अभी खास कुछ इनके गए नहीं है। यश दयाल भाई पिछले कुछ मैचेस काफ़ी अच्छे जा रहे हैं, इनके रेगुलर विकेट निकाल रहे हैं। पिछले पाँच मैच देखोगे तो भाई पाँचों मैच इन्होंने विकेट निकाला और एक भी मैच विकेट लेस नहीं गए और आईपीएल के पहले भी बढ़िया फॉर्म में थे, पर पिछले कुछ मैचेस देखोगे तो भाई किसी भी मैच में एक से ज़्यादा विकेट इन्होंने नहीं निकाला है। फैफ डुप्लेसी का जो रिकॉर्ड है भाई इस ग्राउंड पे बहुत ज़्यादा बढ़िया रहता है। अठारह इनिंग खेला, छः सौ चालीस रन मारे, छियालीस के एवरेज है और मुंबई के सामने सत्ताईस के एवरेज है। बाकी विराट कोहली भी बढ़िया परफॉर्म करते हैं इस ग्राउंड पर, अड़तालीस के एवरेज है और मुंबई इंडियंस के सामने इकतीस के एवरेज है। तो दोनों जगह जो परफॉर्मेंस रही भाई यहाँ पर विराट कोहली की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता है। साथ में फैफ डुप्लेसी भी बढ़िया परफॉर्म करते हैं। दिनेश कार्तिक भी भाई बढ़िया परफॉर्म करते हैं इस ग्राउंड पर, पैंतीस के एवरेज है, आठ सौ दो रन मारे तीस इनिंग में और यहाँ मुंबई के सामने भी देखा जाए तो भाई पच्चीस इनिंग में तीन सौ पिचहत्तर रन मारा है। मयंक डागर ने भाई इस ग्राउंड पर एक इनिंग खेला, एक विकेट निकाला है। मुंबई के सामने फर्स्ट टाइम खेलेंगे। टोपली ने भाई इस ग्राउंड पर कोई भी मैच नहीं खेल रखा है, यहाँ पर फर्स्ट टाइम ही खेलने वाले। बाकी मुंबई के सामने एक इनिंग खेल रखा है जहाँ पर एक विकेट निकाला है। सिराज का जो रिकॉर्ड है भाई मुंबई के सामने इतना कुछ खास नहीं है, दस इनिंग में नौ विकेट निकाला है। इस ग्राउंड पे भी देखा जाए तो भाई आठ इनिंग में सिर्फ छः विकेट निकाला है। यश दयाल ने भी इस ग्राउंड पर ज़्यादा कुछ परफॉर्म नहीं किया, तीन इनिंग में सिर्फ एक ही विकेट निकाला है। चलिए यार आज की हमारी टीम देख लेते हैं, जिस टीम में हमने एक विकेट पर चार बैट्समैन, चार ऑलराउंडर, दो बॉलर को लिया है। टीम में हमने विराट कोहली को कैप्टन रखा है, वाइस कैप्टन सूर्य कुमार यादव को रखा है। इस टीम में मैं थोड़े बहुत चेंजेस कर सकता हूँ, तो जो कुछ भी चेंजेस करूँगा वो मैं आपको हमारी Telegram Channel पे बता दूंगा। तो सब लोग यहाँ से जाके हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर जो फाइनल स्मॉल लीग की टीम रहेगी वो भी आपको वहीं पर मिल जाएगी और कुछ मैं ग्रैंड लीग की टीम्स भी देने वाला हूँ। तो यहाँ से सभी लोग Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। तो मिलते किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए यार बाय बाय।